खबर कराहल से है जहां नशे के खिलाफ हो मिल रही शिकायतों पर शनिवार को पुलिस ने नशे के धंदे बाजू पर कड़ा एक्शन लिया है सुभा से ही पुलिस ने नशेडियो और इसमें शराब गांजे आदी के धंदे करने वालों को दबिश दे कर पकड़ना शुरू कर दिया है जिसमें बारा लोगों की खिलाफ उपर कर दर्ज कर कराहल थाने से लेकर तहसील तक उनके पैदल ले जाया गया और तहसील में पेश सूची बना ली है अभी बारस से जादा रोपियों को जेल भेश दिया गया है जल्द ही जो फरार बने हुए हैं उन नशात असकरों को भी प्रक्रदर्ज कर जेल भेश दिया जाएगा और करहाल को नशामुक्त कर दिया जाएगा था की नशाप खोरी के खिलाब जंता का सरयोग से पीने वाले पिलाने वाले बैक्री कर ने वालों के खिलाब आप कासे गया है और उन्यलूस निकालाई कैसा कर वही निर्णतर जारी रहें गी एक भी नशाप करने वाले को छोड़ाने सब लोग ने देखी है आज थाने से लेके तैसिल तक जो नसीर कारोबर करते हैं या नसा पीते हैं उन लोगों को तैसिल तक पैदल ले जाए गया क्या कारवाई की है सर आज आपने अब यह मुझे परदस सूरे लोगों पंदर वीज दिन हो गई हैं और ताने की कारपणाली को भी लगवग समझ दिया है और यहां जो है कि कराहल पिछले काफी समय से जो है नसी की गरफ्त में आ चोका था कि अब अभी बर्व ने में चोई सिकायते हैं दी जादा रहें तो जो है मैंने इनके भरूद में जो है जो भी नसहादर अंगिन संनλέभध है यह जो जो बीचार आजस्क अब वारा लोगों के विरुद्वरों के जीएं। जो है फिर जलोगों जावाल वाली लोगों के परिवार के सद्धिश्यां का कहना है। इसमें भेचने वाले अन्य माफिया, कुछ नहीं पकड़ा गया, क्या कहना चाहते हूं? इस सोची मेरे पास में मैंने कुछ गोपनी सोच्चों से पता किया, जो भी इस कारोभार में सर्मिप्त होंगी, प्रते दिन जारी रहेगी जबतक इस कराल को नसी से मुक्तली कर जाएगी, जब तक इस अभ्यान नहीं होखेगी ठीक सर्ट